अब इसको लेके चलते हैं किसी रियल टाइम एग्जाम्पल से। मज़ा नहीं आया ना इसके अंदर? नहीं, मुझे लग रहा है तुम लोगों को मज़ा नहीं आया ना। So hello guys, welcome back to Traidev. So यार आज हम सीखेंगे advance JavaScript concepts of ECMAScript six, E S six कह सकते हैं आप। ओके, सो अब नेक्स्ट चैप्टर में मूव करते हैं which is arrow function. Okay, so यार देखो एरो फंक्शन ना अपने आप में काफ़ी एक अच्छी चीज़ है जो इंट्रोड्यूस हुई है एक्मा स्क्रिप्ट सिक्स में, जो दो हज़ार पंद्रह में ही आ गई थी, बहुत से लोगों को अभी भी पता नहीं होगा। ओके, सो एक्मा स्क्रिप्ट के अंदर क्या, सॉरी एरो फंक्शन के अंदर क्या है, it is like just a syntax change and कुछ और भी चीज़ें एडवांस हैं, ठीक है, but syntax change is a major point of this. Suppose कोई आपका ट्रेडिशनल फंक्शन है, मैंने दिया हेलो, ठीक है, एंड यहाँ मैं लिख दूंगा console dot log hello friends, ठीक है। अब मैं इसको प्रिंट कराऊंगा तो मुझे क्या करना है, हेलो को कॉल करना होगा यहाँ पे बेसिक, ठीक है। तो हेलो फ्रेंड्स आ गया, इसको बंद कर देते हैं, कोई नीड नहीं है, ठीक है, इसको हटाओ। अब हेलो फ्रेंड्स यहाँ पे प्रिंट हो रहा है। अब मुझे इसको रखना है एरो फंक्शन के अंदर। सो सिंटैक्स वाइज चेंज क्या है, अगर सिंटैक्स वाइज चेंज देखें तो जस्ट आपको कॉन्स्ट हेलो, ठीक है, arrow function console dot log hello friends, ठीक है। अब इस हेलो को मैं कॉल करने की बजाय हेलो टू मैं कॉल करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो आप देखते हो सेम मैसेज प्रिंट हो रहा है, टू कर लेते हैं, समझ में नहीं आ रहा होगा। हेलो फ्रेंड्स टू यहाँ पे मैसेज प्रिंट हो रहा है। Simple, this is the syntax for arrow function. इसमें आपका क्या क्या हुआ देखो, पैरेंथेसिस रिमूव हो गई, राइट। अब ये तो है पैरेंथेसिस रिमूव हो गए, आप ये नेम भी रिमूव कर सकते हो, डायरेक्ट इसको प्रिंट कर सकते हो, राइट, बिना कॉल, डायरेक्ट कॉल हो जाएगा। तो एरो फंक्शन को एनोनिमस फंक्शन भी कहते हैं, ठीक है। तो एनोनिमस फंक्शन भी कहते हैं, लैम्डा फंक्शन भी कहते हैं, बिकॉज जावा के अंदर अगर हम देखते हैं तो ये लैम्डा फंक्शन कॉल होता है कि इसको लैम्डा फंक्शन बोलते हैं, एंड JavaScript के अंदर भी इसको एनोनिमस फंक्शन बोलते हैं, जिसका कोई हम नाम नहीं देते, ठीक है। तो आप नाम भी इसका रिमूव कर सकते हो, कोई इशू नहीं है इसमें, ठीक है। इसको हटाओ। Okay, so this is a one liner function. अब इसको पैरामीटराइज देखते हैं कि पैरामीटराइज कैसे काम करता है। सपोज को जो मुझे क्या करना है, सम करना है, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे लिख दिया कॉन्स्ट सम ऑल, ठीक है। अब मैं यहाँ पे वेरिएबल लूँगा x comma y comma z. बहुत सारी एडवांस चीज़ें हैं, ठीक है, देखते हैं करके। एरो फंक्शन, अब यहाँ पे मुझे रिटर्न क्या करना है, कंसोल डॉट लॉग, या बार बार मैं वहाँ नहीं करता, यही कर दे रहा हूँ, ठीक है, तो परेशान मत होना कि ये वहाँ पे कंसोल डॉट लॉग क्यों नहीं कर रहे हैं, ठीक है, सॉरी। ओके, अब मुझे इसको सम ऑल को प्रिंट करना है और बस वैल्यू पास करनी है। ओके, तो आप देख सकते हो टोटल आ गया ट्वेल्व। इसके साथ साथ ना एडवांस इसमें एक चीज़ और क्या है, इसमें आप डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ दे सकते हो। जैसे मैंने इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे दी फाइव, या फिर मैं जेड की डिफ़ॉल्ट वैल्यू देता हूँ फाइव। अब मैंने यहाँ से अगर वन रिमूव कर दिया तो आप देख सकते हो five plus six eleven, eleven plus five sixteen. So that is a major difference कि आप अब डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ भी पास कर सकते हो इसके अंदर। तो ये तो हुआ वन लाइनर कोड, ठीक है, विद द arrow function. Okay, अब इसके अलावा और एरो फंक्शन के अंदर मतलब एडवांटेज कह लो या यूज़ कह लो। अब जैसे सपोज क्या है कि यहाँ पे मैंने सम ऑल फंक्शन कॉल किया, अगर मैं इसको ट्रेडिशनल लिखता हूँ या फिर एक मैसेज बेसिक के साथ देख लेते हैं, इसको हटाओ, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना अपने को। हाँ, ये था जैसे function hello and this is this hello. Okay, अब क्या है कि जैसे मैंने यहाँ पे फंक्शन हेलो कॉल किया है ना, अगर मैं इस हेलो को यहाँ कॉल कर लूँगा तो with the help of hoisting you know in JavaScript ये मैसेज प्रिंट कर देगा। ओके, इसने कर दिया। बट अगर मैं हेलो टू को यूज़ करना चाहूँगा इसके पहले तो ये नहीं आएगा। तो ये एक एडवांटेज है कि अगर हम, अगर हम होस्टिंग नहीं भी बंद या चालू करते हैं तो अब हम अगर आप सब जगह वैसे भी एरो फंक्शन ही यूज़, यूज़ हो रहे हैं तो आप हेलो फंक्शन को कॉल नहीं कर सकते हो बिना डिक्लेयर करे। पहले डिक्लेयर करना पड़ेगा, देन उसके बाद आप उसको कॉल कर सकते हो। तो this is the major difference. इसके अलावा एक लेक्सिकल स्कोप है इसका कि, अ, वो यार थोड़ा सा लेंदी टॉपिक है, ठीक है, तो वो मैं उसका नोट्स का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उसको आप इजीली समझ लेना, कोई इशू नहीं है, ठीक है। और एक आध दो एडवांटेज देखते हैं इसकी कि हम ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट डायरेक्ट रिटर्न कर सकते हैं हेलो फंक्शन की हेल्प से। वो कैसे, एक सेकेंड। सो सपोज दैट कि मुझे एक पर्सन का ऑब्जेक्ट रिटर्न करना है सीधा एक फंक्शन कॉल करके डायरेक्ट। ओके, सो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने first, first name, last, last name variable दिया है, एंड यहाँ पे इस कंसोल लॉग फंक्शन से मैं एक पर्सन को क्रिएट कर रहा हूँ, मेक अ पर्सन से क्रिएट कर रहा हूँ। तो आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट भी रिटर्न कर सकते हो with the help of arrow function. तो देखो मैं एक बार रिटर्न करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास एक ऑब्जेक्ट आ गया first and last. So this is the complete arrow function. अब इसका एडवांस यूज़ क्या है, देखो अभी तो यहाँ पे दिख गया, ठीक है। अगर आप मैप यूज़ करते हो, देखो सपोज मैंने एक लिस्ट क्रिएट करी वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब मैंने इस पर मैप यूज़ करा, मैप भी इस, इसी सीरीज़ में है, ठीक है, देख लेता हूँ मैं, हाँ मैप भी इसी सीरीज़ में है, मैप फिल्टर रिड्यूस, ठीक है। तो बेसिक समझ लो क्या हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल लिया पहले एक्स, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एरो फंक्शन यूज़ करता हूँ और इस एक्स को यहाँ पे मल्टीप्लाई टू करके रिटर्न करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे पहले आपको एक लिस्ट और लेनी पड़ेगी एरे करके, देन ये आएगा इसके अंदर। अब मैं यहाँ पे इसको कंसोल डॉट सॉरी लॉग कर लेता हूँ, यार A R R is not, sorry my bad again, ठीक है। तो आप देख सकते हो वन टू थ्री एंड यहाँ पे आउटपुट क्या आ रहा है, मल्टीप्लाई बाय थ्री से थ्री सिक्स टू। तो आप देख सकते हो कितना स्मॉल वे में इसका काम हो गया। अगर आप ट्रेडिशनल फंक्शन यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पे फंक्शन लिखना पड़ता, ओके, एंड देन उसके बाद रिटर्न टाइप, ओके, कंप्लीट में दिखा दे रहा हूँ करके, and then curly braces again, ठीक है, तभी आपका काम चलता। तो कितना शॉर्ट में काम हो गया, right. So this is the power of lambda arrow function, not lambda function, okay. So चलिए आगे बढ़ते हैं। ये था एरो फंक्शन। अगर कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट कर देना, ठीक है, कि एरो फंक्शन में कोई दिक्कत आ रही है या एक्स वाई जेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो, ठीक है। Okay okay guys, now let's move to array destructuring, यार माय फेवरेट टॉपिक।